Hello guys, welcome to my channel. आज हम कॉटन के सूट की cutting करेंगे। ये हैवी साइज़ की लेडी का सूट है और इसे मैंने सेंटर से पकड़कर फोल्ड कर लिया है। नेक के ऊपर डिज़ाइन बना है और घेरे के ऊपर भी डिज़ाइन है, लेकिन ना उनकी लेंथ थी थर्टी सेवन इंच। तो जो बॉर्डर है ना वो मैंने कट करके ऊपर लगाया था। stitching की video में मैं आपको बता दूँगी। और ये मैंने अच्छे से फोल्ड कर लिया है इसको, फ्रंट के पल्ले को। अब इसकी मार्किंग करेंगे। तो लेंथ तो मैंने पूरी ही ले ली थी, ऊपर से मैंने तीरा लिया है साढ़े छः इंच। तो लेंथ बाद में कम करेंगे जब हम स्टिच करेंगे सूट को। ऊपर से साढ़े छः छः इंच तीरा लिया है। तो ये देखें बॉर्डर ना ज़्यादा, बॉर्डर से ऊपर तक आ रहा है थर्टी सेवन। तो उसी हिसाब से मैं सेट कर लूँगी। साढ़े छः तीरा है और नीचे को सात इंच। ये बॉक्स बना लिया है और बस्ट है इनकी छियालीस इंच, फोर्टी सिक्स। चौथा भाग हो गया साढ़े ग्यारह। और ये सवा दो और सवा एक पर लगाया है, थोड़ा सा बाहर को लगाई थी मैंने ये आर्म होल की गुलाई। और जैसे साढ़े ग्यारह बन रहा है ना, साढ़े बारह और साढ़े तेरह, तो ये साढ़े तेरह साढ़े तेरह तेरह इंच का निशान लगा लिया है मैंने। पूरा पूरा ही लिया था, ज़्यादा कपड़ा नहीं लिया। तो ये कम ही है कपड़ा, शुक्र है उन्होंने ना बाजू हाफ मांगी है। देखिए साइड से कितना कम कपड़ा बच रहा है, अगर पौनी बाजू बनानी होती तो जोड़ पाकर भी नहीं बननी थी। तो ये साढ़े छः इंच तीरा है, इसको बाहर को ये सवा दो इंच वाली गुलाई है, इसको कट कर देते हैं। सीधा सीधा इसके ऊपर प्लेट का निशान लगाऊंगी मैं। प्लेट वाला सूट है ये, प्लेट से ही अच्छी फिटिंग आएगी हैवी साइज़ की, नहीं तो फिटिंग आती नहीं। ये हमारा फ्रंट का पल्ला कट हो गया है, ये बैक साइड का है। तो ये देखें ये भी पूरा पूरा ही है। तो साइड से बहुत कम कपड़ा बचा था, शुक्र है उसने बोला कि हाफ बाजू चाहिए। वैसे भी मैंने ना फ़ोन करके कह देना था कि हाफ ही बनेगी, पौनी बाजू के लिए बिल्कुल कपड़ा नहीं था, कम था कपड़ा। तो ये मैंने फ़ोल्ड कर लिया है, साढ़े तेरह इंच चाहिए था तो उतना ही फ़ोल्ड किया है मैंने। ये इसको ऊपर रखेंगे फ्रंट के पल्ले को, थोड़ा सा कम ही था तो किनारे किनारे कट कर दूँगी। पहले मैंने ना बराबर बराबर रखा था, फिर हैवी साइज़ के ना ये बहुत कम प्लेट आती है कि पीछे को गला जाता है, तो फिर मैंने ना ऊपर से बढ़ा कर रख दिया है। पीछे का पल्ला जो है आधा इंच ऊपर से बढ़ा दिया, आधा पौना इंच ऊपर से बढ़ा देना तो फिर गला पीछे को नहीं भागता। तो ये सेट करके रख दिया है। तो आजकल ना बहुत ज़्यादा हवा चलती है ना पंजाब में, जब बिल्कुल ज़्यादा गर्मी होगी ना तब नहीं चलनी हवा, फिर बहुत ज़्यादा गर्मी हो जानी है। तो ये हमने कट कर देना है सेम सेम बैक साइड का पल्ला भी। ये किनारे किनारे में कट कर रही हूँ इसकी। तो ज़्यादा कपड़ा नहीं लेना चाहिए, फिर मैं ज़्यादा मार्जिन लेती हूँ ना बाद में जब प्लेट डालने के बाद मेरे को ना फिर कट करना पड़ता है।
अब इसको बराबर कर दिया है दोनों पल्लों को, पीछे का बड़ा था ना, बराबर करके आधा इंच कंधे डाउन कर दिए हैं और आगे की गुलाई डाल दी है। ये फ्रंट वाली गुलाई है हमारे पास जो निशान लगाया था सवा इंच का। बैक साइड पर प्लेट की मार्किंग करेंगे तो इनकी बस्ट है जैसे साढ़े ग्यारह इंच, तो एक इंच प्लस करके साढ़े बारह इंच पर निशान लगाऊंगी नीचे को। और बैक साइड का नेक था इनका पाँच इंच, पौने तीन इंच चौड़ाई ली है और नीचे को पाँच इंच लिया है। मैं ना थोड़ा चौड़ाई में बनाऊंगी ये बैक साइड का नेक। ये साढ़े बारह पर निशान लगाया है, अंदर से पौने चार इंच पर निशान लगाया है। तो ये मैंने सात इंच लंबा ही प्लेट डाला है, ज़्यादा लंबा नहीं डाला क्योंकि हैवी साइज़ है ना, तो नीचे पेट के पास तक प्लेट जाए तो फिर फिटिंग में प्रॉब्लम होती है। नेक भी कट कर दिया है और ये प्लेट का निशान दूसरी साइड पर भी ले लेंगे थप थपा कर। गर्मी शुरू हो गई है ना, अब कॉटन के सूट आएंगे तो कई लोगों को नहीं आती रेडीमेड शॉप शॉपिंग करनी, तो वो लोग तो सिलवा ही लेंगे। तो जिनको आता है ऑनलाइन वो तो ऑनलाइन मंगवा लेते हैं सूट। ये थपथपा कर दूसरी साइड पर भी प्लेट की मार्किंग कर लेंगे। ये देखें सात इंच लंबा प्लेट और अंदर से मैंने पौने चार लिया था, ज़्यादा ली थी मैंने चौड़ाई। अब ऐसे में हम साढ़े तीन लेते हैं ना, इसकी मैंने पौने चार ली थी। ये देखिए नेक के ऊपर सुंदर डिज़ाइन बना हुआ है, लेकिन जब नेक बनाएंगे ना तो कट जाना है आधा डिज़ाइन। तो अगर मेरा सूट होता तो फिर मैं सोचती डिज़ाइन कट जाना है, तो फिर मैंने बोट नेक बनाना था, लेकिन हर कोई नहीं ना बोट नेक डालता। तो ये फिर डीप नेक है इसका साढ़े सात इंच, काफ़ी अंदर से डिज़ाइन कट गया था। तो ये अच्छे से मैंने फोल्ड करके रख दिया। अब इसकी प्लेट की मार्क प्लेट्स की मार्किंग करेंगे। ऊपर से लेना है साढ़े बारह इंच, अंदर से लेना है पौने चार और सात इंच लंबा प्लेट लगा देना है निशान। आठ नहीं लिया मैंने, सात लिया है हैवी साइज़ का। और ढाई इंच का निशान सामने लगाया है, ढाई इंच का साइड पर बराबर बिल्कुल। और ये फ्रंट वाले प्लेट के सामने इंची टेप रखकर ये किनारे वाला प्लेट का निशान लगा दिया है और इसका सेंटर कर लिया है प्लेट का। और ये आठ इंच ये साइड वाला प्लेट है हमारा। ये सभी प्लेट डालूंगी मैं, फिर अच्छी फिटिंग आएगी हैवी साइज़ की। अगर थोड़ा स्लिम हो तो फिर मैं दो ही डालती हूँ प्लेट। और ये दूसरी साइड पर भी थपथपा कर निशान ले लूँगी मैं। ये डार्क ग्रीन कलर का था, कैमरे में थोड़ा कलर आ रहा है, वैसे डार्क है इसका कलर। तो कॉटन के कपड़े ना धोने के बाद थोड़ा सा कलर चला जाता है। तो ये प्लेट के निशान में पक्के कर दूंगी सभी। सभी को मैं डार्क कर दिया है। अब इसे साइड पर कर कर बाजू की cutting करेंगे। बाजू उनको हाफ चाहिए और आडी बनेगी। ये देखें ये आडा कपड़ा हो जाता है। आडा कपड़ा अच्छा नहीं होता, लेकिन इसका कपड़ा ही ऐसे ही साइड पर बचा है। ये अगर पौनी बनानी होती तो देखिए कैसे बनती, इतना ही कपड़ा बचा है बस साइड से। तो इसको मैंने चार तय कर लिया है। उसको छः इंच बाजू चाहिए थी और आठ इंच का निशान लगाऊंगी लंबाई पर, दो इंच एक्स्ट्रा लूँगी।
तो नीचे से साढ़े तीन इंच का निशान लगाऊंगी। तो इसको गुलाई डाल देनी है और मोरी अंदाजे से लगा दी है। मैं जब फिटिंग लगाऊंगी ना तब कट कर दूंगी एक्स्ट्रा कपड़े को। और मैं चौड़ाई नाप रही थी, दस इंच तो होनी चाहिए, ये साढ़े दस थी, पूरी थी इसकी चौड़ाई। अब सलवार कट करेंगे, ये सलवार का कपड़ा है तो वाइट कलर ज़्यादा है इसमें तो तो इसको मैं डबल फोल्ड करके रख लूँगी। मैंने सीधे को ही ना कट कर लिया था, मैं जब स्टिच करूँगी ना तो उल्टा कर लूँगी, फिर ना कैमरे में अच्छा नहीं लगना था, उल्टा कर लेती तो। ये मैंने डबल फोल्ड करके बिछा के ऊपर को छः इंच फोल्ड कर लिया है, ये चार तय है छः इंच वाली। तो सलवार की लेंथ थी पैंतीस इंच, तीन इंच बढ़ाकर हो गए अठत्तीस, अठत्तीस में आठ निकाल कर रह गए तीस इंच। तीस का निशान लगाया है, दो इंच आगे को बढ़ाकर लगा दिया है और ये साढ़े दस पर निशान लगाकर दो इंच का निशान लगाया है। अब इसको आपस में मिला देंगे इंची टेप से। तो ये देखें, ये वॉश करने के बाद ना कॉटन के कलर थोड़े चले जाते हैं, वैसे तो बड़े चटक पटक लग रहे हैं लेकिन धोने के बाद थोड़े से डल हो जाते हैं। अब इसको कट कर दूंगी। एक लड़की मेरे को सिलने के लिए देकर गई है, सुमन है, तो ना बार बार बोल रही थी सूट ख़राब हो गया, छः महीने हो गए उसको सिलवाए को, बिल्कुल प्योर कॉटन था, कलर चला गया। तो मैं उसको बोल रही थी क्यों तू सारी ज़िंदगी यही डालना है और सिलवा ले, कलर तो जाना ही है कॉटन में, ये तो पक्की बात होती है, जितना मर्जी शॉप वाले कह दें कि नहीं जाएंगे लेकिन चले जाते हैं। तो दोनों कुंदे उठाकर ना मैंने बराबर रख दिए हैं। अब ये चार कुंदों की कटिंग हो जाएगी और जो पल्ले थे हमने फोल्ड किए उसको बाहर को निकाल दिया है कपड़े को। तो ये देखें, इसको बराबर करके जो फोल्ड किया है ना कपड़ा उसके बराबर करके रख देने हैं। इस तरह से चार कुंदे कट हो जाएंगे और दो पल्ले सांझे हो जाएंगे और बेल्ट रह जाएगी बस कट करने के लिए। बहुत ही इजी है सलवार की कटिंग। तो अगर कपड़ा कम हो तो सिंपल तरीके से कट करें। ये सेमी पटियाला हो जाती है हमारी सलवार। और आधा इंच की गुलाई डाल देनी है इधर से, साढ़े दस लिया था, दस इंच रह जाती है फिर आसन। अगर स्लिम ट्रिम हो तो साढ़े नौ, नौ इंच भी ले सकते हैं, अपना हिसाब है। मैं दस, साढ़े दस ही लेती हूँ हमेशा। तो ये कपड़ा खोल देना है और इसके ऊपर दूसरा रख देना है पीस। बेल्ट चाहिए हमको, हिप थी जैसे छियालीस इंच, फोर्टी सिक्स, तो उसका आधा हो गया तेईस इंच। तेईस में चार बढ़ाने हैं, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सताईस। तो सताईस इंच लंबी और आठ इंच चौड़ी बेल्ट लूँगी मैं। तो हमेशा मेरी सलवार की लेंथ ठीक आ जाती है, बस मैं ऐसे ही कट करती हूँ हमेशा। बेल्ट में चार इंच बढ़ा देती हूँ हिप का आधा करके, आठ इंच चौड़ाई और सताईस इंच लंबाई। तो ये देखिए हमारी बेल्ट भी कट हो गई है, इसको कट कर दूंगी मैं अब जब मार्किंग की है मैंने। ये काफ़ी हैवी साइज होता है, छियालीस इंच, अड़तालीस, छियालीस इंच। तो ये एक इंच बचा था। video पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर देना। Thanks for watching.